नमस्कार दोस्तों, UPSC logix में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम देखेंगे मध्यकालीन भारत। तो ये भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और ये वीडियो मैंने हिंदी में करा है। तो आइए शुरुआत करते हैं बगैर देरी करे मध्यकालीन भारत हिंदी में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की। फर्गसन ने गुजरात की किस मस्जिद को कला का सर्वश्रेष्ठ नमूना बताया है? रानी सीपरी की मस्जिद। किस मराठा समुद्री सेनापति के विरुद्ध बालाजी बाजीराव ने क्लाइव एवं वॉटसन के अधीन अंग्रेजी शक्ति को सहायता दी थी? अंग्रिया। वीरजी वोरा, मलय चेट्टी और अब्दुल गफूर वोरा की गिनती किन में होती है? मुगल काल के सबसे धनी व्यापारी। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? 1602 ईस्वी। भारतीय संगीत की कौन सी शैली इंडो इस्लामिक नहीं है? ध्रुपद। मराठों ने साष्टी और बसई बंदरगाह किससे छीने थे? पुर्तगालियों से। प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों ने बंगाल के किस नवाब को पराजित किया? सिराजुद्दौला। किसका प्रयोग इस्लामिक वास्तुकला में सजावट के लिए नहीं किया गया है? घंटे की आकृतियों का। अहमद शाह अब्दाली का सर्वप्रथम किस मराठा नायक से युद्ध हुआ? दत्ताजी सिंधिया। खालसा क्षेत्र से भू राजस्व एकत्रित करने वाले अधिकारी कौन थे? आमिल। बर्नी के अनुसार शिख नामक प्रशासनिक इकाई की स्थापना किसने की? गियासुद्दीन बलबन ने। जहांगीरी महल, मरियम महल, बीरबल महल और जोधाबाई महल, इनमें से किस महल में भित्ति चित्र हैं? जहांगीर महल में। नानक ने किसको ईश्वर प्राप्ति का सर्वश्रेष्ठ मार्ग बताया? चरित्र की शुद्धता को। किस शासक ने मवेशी कर लगाया? अलाउद्दीन खिलजी। सुल्तान के अंगरक्षकों का सरदार क्या कहलाता था? सर जंदार। कौन सी इमारत पूर्णतः हिंदू कला ककला से निर्मित है? नसरुद्दीन का मकबरा। पग सैनिकों की सबसे छोटी इकाई में कितने सैनिक होते थे? चालीस। कौन भारत का प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने भूमि की वास्तविक आय पर राजस्व निश्चित किया? इल्तुतमिश। न्याय एवं धर्मनिष्ठा के कारण वली या संत के रूप में कौन प्रसिद्ध हुआ? शहाबुद्दीन अहमद प्रथम। आगरा के लाल किले में संगमरमर से बनाया गया पहला महल कौन सा है? दीवाने आम। मराठा सेना का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग क्या था? किला। बलबन ने सेना के किस अंग को पुनर्गठित करने के लिए विशेष ध्यान दिया? सवारे कल्ब। चंगेज खान किसका पीछा करते हुए सिंधु नदी तक बढ़ आया था? जलालुद्दीन मगाबरनी।
बुलंद दरवाजा किस शैली में बना हुआ है? ईरानी। मराठा क्षेत्र में वेतन की आपूर्ति शिवाजी कहाँ से करते थे? पड़ोसी राज्यों को लूटकर। आमिल किस प्रशासनिक इकाई का प्रमुख अधिकारी था? परगना। मोहम्मद बख्तियार खिलजी द्वारा बंगाल पर आक्रमण करने के पश्चात लक्ष्मण सेन ने कहाँ से शासन किया? सोनार गांव में। जोधाबाई महल, मोती मस्जिद, सुल्ताना महल और पंच महल, इनमें से कौन सी इमारत अकबर द्वारा नहीं बनवाई गई है? मोती मस्जिद। प्रतिनिधि की नियुक्ति किसने की? राजा राम ने। मुगल चित्रकला की विषय वस्तु मुख्यतः क्या थी? दरबारी जीवन और प्राकृतिक जीवन। मराठा राज्य में हिंदबी कौन था? नागरिक सेना। किस सल्तनत कालीन शासक ने सिंचाई कर सर्वप्रथम लगाया जो उपज का पांचवा भाग था? फिरोज तुगलक ने। किसने कहा था कि इस्लाम खतरे में है? गाजी मलिक ने। किस पुस्तक का चित्रीकरण करने के लिए मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुस समद को मुगल दरबार में बुलाया गया? दास्ताने ए अमीर हमजा। मराठा मुख्य ग्राम प्रशासनिक अधिकारी कौन था? पटेल। किसके शासनकाल में केंद्रीय नौकरशाही का हस्तक्षेप अक्ता व्यवस्था को सर्वाधिक बढ़ाने में इस्तेमाल किया गया? अलाउद्दीन खिलजी। राज राजा ने श्रीलंका विजय के उपलक्ष्य में पोलनरुआ में किस देवता का मंदिर बनवाया? शिव का। आगा रजा, फारूक बेग, दसवंत और बसावन, इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? आगा रजा। साहू को मुगल बादशाह ने कौन सी उपाधि दी? वकील मुतलक। सल्तनत काल में वित्त नीति किस पर आधारित थी? हनीफी। मोहम्मद गजनवी के आक्रमणों से भविष्य में किसको अपनी विजय अभियान में सहायता मिली? मोहम्मद गौरी को। आगरा किला, लाहौर किला, पुराना किला और इलाहाबाद का किला, इनमें से कौन सा किला अकबर के शासनकाल में नहीं बना? पुराना किला। मराठा प्रशासन में दुर्ग के अधिकारी को क्या कहा जाता था? दुर्गपाल। कौन सा कर गैर मुसलमानों को नहीं देना पड़ता था? जकात। सदा अमीरों का विद्रोह किसके शासनकाल में हुआ? मोहम्मद बिन तुगलक। मयूर सिंहासन का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? शाहजहां के। शिवाजी के प्रशासन में मोकरा प्रथा क्या थी? अधिकारियों को जागीरें प्रदान करना। बच्चे, महिलाएं और भिक्षुक, इनमें से कौन जजिया कर से मुक्त थे? सभी। मुर्शिद कुली खान, असद खान, ऑफ खाफी खान, कौन पारसी धर्म का अनुयायी था? मुर्शिद कुली खान।
दीवान वकूफ की स्थापना किसने की? बलबन ने। राजेंद्र चोला ने अपने शासन में किस वर्ष में श्रीलंका पे आक्रमण किया? पांचवें वर्ष में। जहांगीर के समय में किस प्रकार की चित्रकला विकसित हुई? Portrait painting. 760 ईस्वी में दिल्ली पर मराठों ने किसके नेतृत्व में अधिकार किया? सदाशिव राव भाऊ। सवारे बरगुस्तावानी सल्तनत सेना में क्या था? घुड़सवार। राजेंद्र चोल के गंगा तक पहुंचने वाले सैन्य अभियान का नेतृत्व किसने किया? आर्यन राज राजन ने। राजस्थानी एवं गुजराती शैली की गैलरियों एवं बरामदों किसके भवनों की विशेषताएं हैं? लोदी। पानीपत के तृतीय युद्ध में कौन सा नायक मराठा सेना में नहीं था? काशीराव भोसले। मिस्र के खलीफा की खिलाफत कब खत्म हुई थी? तेरह सौ इक्यासी ईस्वी में। राजेंद्र चोल ने उड़ीसा होकर गंगा तक पहुंचने वाले अभियान में बंगाल के किस शासक को परास्त किया गया? महिपाल को। जहांगीर का कौन सा चित्रकार विदेशी नहीं था? उस्ताद मंसूर। मुल्कगिरी अभियानों का उद्देश्य क्या था? लूटमार। हलाकू ने किस अब्बासी खलीफा का वध किया? खलीफा अल मुस्तसिम। राजेंद्र चोल शासक ने नर केसरी की उपाधि धारण की विजयालय में। अकबर ने सर्वाधिक ध्यान किस प्रकार की चित्रकारी पर दिया? प्राकृतिक। शिवाजी ने भू राजस्व के क्षेत्र में किस नीति का अनुसरण किया? केंद्र अधीनस्थ नौकरशाही। दिल्ली सल्तनत के प्रशासन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण पद किसका था? सुल्तान का। राजेंद्र चोल के केदारम विजय से आतंकित होकर मित्रता के लिए आवेदन करने वाला कंबोज का शासक कौन था? सूर्यवर्मन प्रथम। कौन सी सज्जा शैली फिरोज द्वारा बनाए गए भवनों की पहचान है? कमल। उपज का कितना प्रतिशत शिवाजी भू राजस्व के रूप में वसूल करते थे? तीस प्रतिशत। सर्वप्रथम किस शासक ने निश्चित न्यायिक सिद्धांतों को उमेला वर्ग पर भी लागू किया? मोहम्मद बिन तुगलक। कुलुतोंग प्रथम ने किस चालुक्य शासक से युद्ध किया? विक्रमादित्य षष्ठम। निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर किसने मस्जिद बनवाई? मोहम्मद तुगलक ने। शिवाजी ने भू राजस्व दर तीस प्रतिशत से बढ़ाकर कितनी कर दी थी? चालीस प्रतिशत। दिल्ली सल्तनत के किस शासक के शासनकाल में विजारत संस्था प्रतिष्ठा के निम्नतम बिंदु पर पहुंच गई थी? बलबन के।
द्रविड़ वास्तुकला किसकी कला को कहा जाता है? पल्लव। किसके शासनकाल में मुगल वास्तुकला में ईरानी प्रभाव मुख्यतः हुआ? जहांगीर। बालाजी विश्वनाथ को पेशवा का पद किस वर्ष में मिला? 1713 ईस्वी। वकील सुल्तान वकील सुल्तान नामक विभाग की स्थापना किस शासनकाल में हुई? मोहम्मद तुगलक के। वास्तुकला की द्रविड़ शैली का मुख्य लक्षण कौन सा है? विमान। कौन सी मुगल इमारत अकबर द्वारा नहीं बनवाई गई? दिल्ली का किला। बालाजी विश्वनाथ ने सैयद बंधुओं से संधि किस वर्ष में की? 1714 ईस्वी में। मनसबदारी व्यवस्था में किसके शासन के उपरांत अव्यवस्था उत्पन्न हो गई? शाहजहां के। चोल शासक विजयादित्य प्रारंभ में किसके सामंत थे? पल्लवों के। लोधी शासकों ने सजावट के लिए कड़े पत्थरों का प्रयोग कहाँ से सीखा? ईरान से। किस शासक को बाजीराव प्रथम ने हराकर दक्षिण में मराठों की सर्वोच्चता स्थापित की? आसिफ जहां निजामुल मुल्क। कूच बिहार के किस शासक ने कूच बिहार की किस शासक की सेना ने सोलह ईस्वी में मुगल क्षेत्र में प्रवेश किया? प्रेम नारायण की। मुगल काल के संदर्भ में शब्द हासिल से क्या अभिप्राय है? भूमि से वसूला गया या एकत्रित किया हुआ वास्तविक राजस्व। लोधी शासकों की सर्वश्रेष्ठ कृति कौन सी मानी जाती है? मोट की मस्जिद। बाजीराव प्रथम 1720 ईस्वी में पेशवा बना। उसने हिंदुओं का समर्थन पाने के लिए क्या किया? हिंदू पद पादशाही का विचार फैलाया। सूरत को शिवाजी ने दो बार कब लूटा? सोलह ईस्वी और 1670 ईस्वी में। किस चोल शासक ने चेर शासक को परास्त किया और नौसेना को नष्ट कर दिया? राज राजा प्रथम। जौनपुर शैली की सर्वोच्च कृति कौन सी है? अटाला देवी मस्जिद। मोहम्मद खां बंगेश के खिलाफ बाजीराव प्रथम ने किसकी सहायता की? चंपत राय की। मुगल काल में किसे जागीर नहीं दी जाती थी? धार्मिक व्यक्तियों को। मीर जमला की मृत्यु का कारण क्या था? प्लूरूसी। अदीना मस्जिद किस शैली का सर्वश्रेष्ठ नमूना है? बंगाल शैली का। सत्रह ईस्वी में दिल्ली पर किसने आक्रमण किया? बाजीराव ने। शिवाजी के अष्टप्रधान मंत्रिमंडल में सर्वोच्च कौन होता था? पेशवा। गांव की सड़कों के रखरखाव की जिम्मेदारी मुख्यतः किसकी थी? गार्डन समिति की।
तो दोस्तों ये थे कुछ सवाल हिंदी में और इसमें ज़्यादातर सवाल मराठा साम्राज्य से रिलेटेड थे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आप पहली बार देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। यदि आप रेगुलर सब्सक्राइबर हैं और आपने बेल नोटिफिकेशन नहीं दबाया है तो ज़रूर उसे दबाइए ताकि आपको नए वीडियोस के बारे में जानकारी मिलती रहे UPSC logix से। और देखने के लिए धन्यवाद और जय हिंद।